तो हेलो स्टूडेंट नमस्कार मैं हूँ श्रुनकुमार संध्या कंप्योटर के यूडूब चैनल पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ देखे फ्रेंट्स आज जो मैं आप सभी के लिए वीडियो लेगा हूँ वो है राजस्थान का इतियास ब्यस्टे से एक्जाम 2021 मारवाड के इतियास है उसके बारे में सबसे पहले होगी तो बढ़ते हैं वीडियो की और आज के जो अपने साथ सक्वार जो बचे हैं कम से कम उनके बारे में जो किश्यन पूट अप होते हैं उनके बारे में थोड़ी बहुत सर्चा करेंगे तो जो important बाते होगी वो मैं आपको कहता जाओंगा तो उसको आप note down करते रहीगा देखीएगा जैसा आपको headline के दिख रहा है माराना जगत सिंग परतम जो अपना लास्ट वीडियो था उसके अंदर जो अपन ने पढ़ा था कर्ण सिंग तक अपन ने पढ़ लिया था त्यज़ो माराना जगत सिंग है यह하게 किसके वेटे हैं करन सिंग के पुत्र है जो बात में क्या बने माराना बने ये क्या है कि शुरू से यी कापी दानी व्यक्ती थे कापी मलँ अब बोल सकते हो ऐसे कि बहुत ही दानी व्यक्ती थे prin्स इन्होंने जगन्नात राय? विष्णु का मंधिर निर्मान करव कें निगरानी상 हूआ आपक बना था। यानि कि बाना और उसके पुत्र मुकंद की अध्यक्स्ता में क्या हुआ था जगनात राय का जो विश्णु का पंचायचन सेली वाला जो मंदिर है उसका निर्मान करवाय था किसने जगत सिंग परतम ने करवाय था तो यहां से कम से कम आप यह बाते याद रखना उसके आया था वह उसकी जो परतिष्टा है फ्रेंस कब हुई है तेरा मही 1652 को इनकी क्या हुई है और उसके बाद में यहां पर एक प्रस्ति लिखी गई थी और यह पूचा जाता है कि जगनात राय परशस्ति की रचना किसने की थी तो क्रिश्ण बटने की थी तो यहां से कम से इनके बारे में आप पता रखना उसके बाद में आपको नेक्स्ट बाते यहां पर लिखी गई है कि महराणा ने पिसोला में मोहन मंदिर और रूप साकर तालाब का निर्मान कर रहा था जग मंदिर में जनाना महल आदी बनवा कर उसको अपने नाम पर ही क्या रख दिया जग मंदिर उसका नाम रख दिया उसके बाद में फ्रेंट्स देखीएगा कि ये जो जग मंदीर है आप बोल सकते हो कि इसके पास में क्या एक दाइ का मंदीर है जो जिस दाइ का क्या नाम है नो जू बाई और ये प्रेंट जो नुजू भाई है ये माराना जगत सिंग के यहाँ पर लिका है कि माराना जगत सिंग के समय परताब गड़ की जागिर मुगल बासर साजा दुआरा मेवाड को जो सवतंतर करा दी गई थी जगत सिंग के समय में जो परचाब गड़ की जागिर है किस ने सवतंतर की थी तो साजा ने की तो यहां से कमसक में ऐसे क्यूशन प्रेंट आप से पूटब किये जा सकते हैं जिनके बारे में आपको बता रहा हूं कि एक तो वह यह कि जो जगरनात राय का मंदिर है कि सहली मे बना हुआ है तो पन्चैतन सहली में बना हुआ है और इसका निर्मान किसने कराया जगत सिंग भरतम ने कर आया और यह आपको प्रसस्ती का पता रखना है जो जगरनात राय प्रसस है क्रिश्ण भट ने लिखवाई है तो यहां से कम से क्यूशन आप से पूटब किये जा स इनका जो साषेनकाल है 1652 से 1680 इसमे तक प्रंट्स ही है यहां से आपको जो किशन मैं आपको बताता हूं इन ने क्या किया गोम्ती नदी के किनारे जो पानी को रोक के किसका निर्माण करा राज समन्द जील का निर्माण करा है तो यहां से यह क्यूशन आपसे पूट अप किया जा सकता है कि जो राज समन्द जील है उसका निर्मादा कौन है तो माराना राज सिंग है और यह किस नदी के किनारे हैं तो गोमती नदी के किनारे हैं उसके बाद में प्रेंट्स देख किसकी रचना की है राज प्रसस्ती की रचना की है तो यहां से कम से कम यह बाते याद रखना की देखीगा सबसे पहला तो यह कि राज समझ जिल का निर्मान किस ने करवा है माराना राज सिंग ने करवा है इसको किस नदी के गिनारे बनाया है तो गोमती नदी के गिनारे और यह जो राज प्रसस्ति हैं इसको ही रचिना किस नं किये तो रंड़ बतने कि हैं प्राज सिंग के समय कि आनी मिलते हैं, कुलेक मिलता है यह जो किशनगड की राजकुमारी चारु मती से जब इनका विवा होता है तो यह जो और्थे हैं उस से चारूमती से विवा करना चाहता था तो इस बात को लेके राज सिंग और औरमजेव के मद्या एक परकार से विवाद उत्पन होता है कि भई यह जो महराना राज सिंग और यह सारूमती वाली जो प्रंट्स बात हैं कम से कमस्कम याद रखना आपके आगे काम आएगी और इस बज़े से फ्रिंट्स क्या जो हुआ था? उसके बाद में नедьस बाते लिखी है ऑब हमाता का मंदिर और द्वार का मंदिर का निर्माण किस्त करा है तो महहां से कम से कम आप से कीशन फुतक किये जा सकते हैं एक तो राज समन्द की जिल का निर्माण किस्त करा है तो महाराणा राज सिंग ने करवा आ है, फ्रेंट सिया पर क्या है 25 सिलाभे को लेक उतक्रेन है, जो सबसे बड़ा सिलाभे हैं जिसका नाम क्या है, राज प्रससति हैं और इसकी रॉचिना की है, रण्षोट बटने की है, और चारू मति के कारण फ्रेंटantis राज सिंग और माराना जगत सिंग के पुत्र राज सिंग का चुराज्या विशेक है वो प्रेंट्स कब हुआ है दस अक्टूंबर 1652 के अंदर इनका क्या है राज्या विशेक हुआ है ये प्रेंट्स देखिए का रण कुचल थे सांसी वीर निर्बेक सच्छा सत्रिय बुद्धिमान त्रम और दानी राजा था उसने महाराना जगत सिंग के द्वारा प्रारंब की गई किस्टोड की किल्ये की जो मरम्मत थी और कारिये को फ्रेंट इन्हों ने क्या किया था जारी रखा था और बात्सा औरंग जेब के दो अप्रेल उन्नीस सो गुणासी का हिंदू पर जो जजिया कर फ्रेंट्स इन्हों ने लगाया था किसने औरंग जेब ने तो इनका इन्हों ने क्या किया था विरूद किया था किसने राज सिंग ने फ्रेंट्स इनका औरंग जेब का विरूद किया था क्योंकि इन्हों उनिस सो गुणास्ती में हिंदू पर जजिया कर लगाया था तो यहां से कम सक्रम यह याद रखना एक्जाम की तुरुष्टे से इंपोर्टेंट हो सकती है उसके बाद में प्रॉट्पूर के जगत सिंग को अपने यह आश्रिय दिया और जजिया कर देने से जो हैं इनको इ प्रॉटेंट हो सकती है उनको फ्रेंट सपन देख लेते हैं कि इन्होंने गोंती जामरी और रुपारेल बगार नामक नदियों के पानी को रोक कर डेबर नामक जो जील है जील बनाई जिसको फ्रेंट जिसका नाम क्या है जैसमंद जील है तो देखिएगा जैसमंद जील का निर्मान किस ने करा है माराना जैसिंग ने करा है फ्रेंट इसको क्या बोला जाता है डेबर भी बोला जाता है तो यहां से कम से कम यह बात आप याद रखना बागी तो यहां से आपसे पूची जाएगी है नहीं, अगर आपसे पूचता हैं कि जैस समध जिल का निर्मान किसने करवाया है, तो आप सिंपल से बताना कि जैसिंग ने करवाया है, उसके बात में जो नेक्स्ट आपके साथ से कहें, महराना, अमर्शिंग, दित्य, और एकर मैं इनके साशंकाल की बात करूँ तो इनका जो साशंकाल है 1690 से लेके 1710 स्वितक प्रेंट से इनका क्या है साशंकाल है और देखीगा इनके अंदर जो इंपोर्टेंट बाते हैं उनको एक बार देख लेते हैं कि वागड तता परताफगड को पूना अपने अदिन किया यानि किस ने किया था महराणा अमर सिंग दित्या ने किया था एवं जोदपूर वा आमेर के मुगलों जो जोदपूर वा आमेर जो थे उनको प्रण्ट मुगलों से मुक्त करा कर जो करमसे थे यानि जोदपूर से अजित सिंग थे और आमेर से सवाई जय सिंग को वापस वहां का सासक बनाने में क्या की एक परकार से इन्होंने साहिता की तो कम से कम यहां से यहाद रखो तो अच्छी बात हैं और इन्हों ने अपनी पुत्री हैं उनका विवा किसके साथ करए था उनकी। महाराणा सवाहिट जैसिंग के साथ में करवाया था तो यहां से कम सक्यम यह बात यह याद रखना जो भी इंहों को आपको सामने लेके आया था आज का जो अपना टॉपिक हैं यहां पर कंप्लीट हो जाता है यानि मिवार राजी का इतियास पूरा अपना एक परकार से कंप्लीट हो गया है अब आप लोग अगर किसी नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट आपको इस चैनल पर मिल जाएगी वहां से आप अरम से देख सकते हो और फ्रेंट जो भी है आपके जो आर्ट एंड कल्चर है जेग्राफी है उनके भी विडियो तायार कर रहा हूँ एक दो दिन में आपके समक्स हो जाएंगे फ्रेंट आज नहीं तो कल आपके सामने करा और शांस करती और जेग्राफी के वीडियो भी आपके सामने लेके आऊँगा आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा क्योंकि आजकर जो मैटर है उसमें से एक्जाम के रिष्टे से जो के मेल कुशन है चार से पांस कुशन है जो हो सकता है आपको एक्जाम पूछे जाए प्रेंट अगर पूछे जाते हैं तो यह इस चैनल के लेटेस्ट नॉटिफिकेशन होगी सबसे पहले आप तक पहुचेगी तो आज के लिए इतना ही जै हिन वंदेबांतरम जै बारत मिलेंगे कल एक नए वीडियो को साथ